हाँ जी दोस्तों मैं इस वक्त हूँ एमदाबाद उधेपुर हाइवे पे और आप देख रहे हैं कि उधेपुर के का इंट्रेंस गेट है ये सिर्फ 12-13 किलोमीटर दूर है उधेपुर से और मैं यहां पहुंचा हूँ आज दोपैर को मुझे जगा अच्छी लगी लेकिन उससे भी अच्छा लगा मुझे इसका नाम नाम आप भी देख लीजिए आओ जी खाओ जी वा जी आओ जी खाओ जी फैमिली ढबा आओ जी खाओ जी जैसे ही हमने यह देखा तो हमें थोड़ा क्रियोस्टी हुई कि आओ जी खाओ जी नाम तो पढ़िया है तो फिर इदर जो है सामने इसकी खासियत देखने में लग गए हम लोग चाय पी खाना भी खाया इनका बहेवियर भी देखा सामने देखिए लिखाया ब्रेकफास्ट लंच दिनर इधर कुछ गाड़ियां खड़ी हुई है और अच्छा खासा इनके पास लान भी है यह देखिए यहां कुर एक हजार किलो मीटर की यात्रा बाकी है यह इनका ओफिस देख लीजिए और सबसे बड़ी बात यह है के साउथ हिंडियन भी मिलता है पंजाबी भी मिलता है और काफी चीजे है और इनका जो है स्टाइल देखिए आप इनका मैचिंग देखिए यह देखिए शीशे के बुरी सारा कलर मैच दिवार पे जो टाइले लगी है इतनी खूबसूरत लगती है यह कैमरे में भी लगती होंगी यह देखिए और आगे भी जो इन्होंने यह पटिया डाली है और वासवेशन के नीचे तक जो है यह देखिए वासवेशन है उसके मीचे तक नीले कलर से यह अचा काम किया हूए है बहुत ज़वर दस्त चाम दिया हूआ है पर्दे कुर्सिया इवन के मेज यह हर चीज मैच वर फर्श के उपर इतना बढरिया यह जीज लगती है कि देखने में मजा आता है बहुत जवर दस्त खरर हूँ हम कुछ गराकों से भी बात करने की और यह देखिए कि इस होटल के उपर यहां पर सबसे बड़िया चीज आपको मैं और दखाता हूँ एक यह स्विमिंग पूल क्या बात है स्विमिंग पूल बहुत जबरदस्ट स्विमिंग पूल है और यह देखिए यहां हमारे पास कुछ दोस्त आए हुए है हां जी कहां से आ जो पूल के लिए जबड़ जो चाल एक अन्हीं पूल हम तो मैं काम करते हैं तो में कॉलज में लेवरेड ने कॉलेड बाद गुट बढद अच्छा लगा महाल पूल आपको यहां रास्ता उन्ग पूल हम भी आज अज ए आज आए हम यहां ऐसा बार अंपर से swimming pool का मजारा और swimming pool का green green color का पानी पानी में चंद्रमा का अक्स पमढ़ते हुए और बहुती की शानदार नजारा है पुरा और ऐसे नजारें ये storing आखनाशते आप धी यहां आईये और उठाईये वैलकम ये विनोध भाई इसके मालिक हैं उन्होंने कई साल पहले यह शुरू किया था यंग है आज वो यहां नहीं है लेकिन उनका एक साथी है उससे मैं आपकी बात कराऊंगा आपको एक राजस्तानी गाना भी सुनाएंगे दोस्तों यह एक कलाकार हैं यहां पे काम करते हैं इस होटल में लेकिन खुद एक कलाकार होने के नाते इनकी हम अच्छे विशय की कामना करते हैं कभी ना कभी इनको आप टीवी पे रेडियो पे और फिल्मों में गाते हुए देखेंगे यह हैं धर्मेंदर जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया आप बहुत अच्छी जगा पे काम करते हैं यह देखिए लगतार इनके पास ग्रहक आते हुए एक बड़ी बैन है जो अभी अभी आ का रुकी है और उसमें से लोग उतर कर आ रहे हैं और पहले से भी काफी इनके पास ग्रहक आए हुए हैं आप भी आईए और यहां का मज़ा लीजिए तो दोस्तों कभी भी आप आईए तो उदेपुर से एमदाबाद का जो उदेपुर एमदाबाद नेशनल हाईवे है उसके उपर आपको 12-13 किलोमीटर दूर यह होटल जो है वो नजर आएगा और आप जरूर यहां पे आने की कोशिश कीजिए हम इनसे 100% संतुष्ट हैं और सबसे बड़ी बात ही है कि यह बाइकरों का बहुत सम्मान करते हैं जैसे इन्होंने हमारा यह मोटर साइकल देखा इनको पता चला के हमारा जो टूर है वो नेशनल लेवल का टूर है और हम आल इंडिया टूर पे आए हुए हैं तरविंद्रम से शुरू किया है हमने केरला से और तुंग वाली पंजाब में हम खतम करेंगे तो इनको जैसे ही पता चला तो इन्होंने अपना रेट जो है तकरीबन तकरीबन आदा कर दिया जो पंद्रा सो रुपे का कमरा था वो हमें इन्होंने सिर्फ नौ सो करते हुए कि आप इतनी दूर से आए हैं और यह जो है इतना अच्छा जगा पर आप आए हैं तो बहुत बढ़िया लगा बहुत बढ़िया आप भी यहां आईए कभी भी मुक्का लगे उदेपुर से एमदाबाद के बीच में सिर्फ 13 किलोमेटर दूर आप यहां आईए आपको जरूर अच्छा लगेगा और जैसा मुझे अच्छा लगा है आपको भी अच्छा लगेगा मज़ा आएगा और एक बड़ी बात यह है कि इन्होंने हमें पंजाबी दाल तड़का और पंजाबी रोटियां तंदूरी रोटियां खिलाई और भी मज़ा आया और उस